हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiv Tech Smart. तो फ्रेंड्स, लैपटॉप्स में Windows 11 प्री इंस्टॉल आने लग गई है और मैंने ऑलरेडी एक लैपटॉप पे वीडियो बना दिया है जिसमें Windows 11 प्री इंस्टॉल थी। तो आज आप लोगों के लिए फिर से एक और एचपी का लैपटॉप लेके आया हूँ, जो है ये HP 15S-DU3055TU, जो i3 eleven generation processor के साथ आता है। और मजे वाली बात यह है कि इसमें एच डी दी हुई है और आप लोगों को तो याद होगा कि विंडोज़ 10 के लैपटॉप एच डी के साथ कैसी परफॉर्म करते थे। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं एच डी वेरिएंट के साथ Windows 11 में ये लैपटॉप कैसी परफॉर्म करेगा। तो आपके लिए देखते हैं कैसा वीडियो रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Audio Jungle.
वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी प्रकार टेक से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। इस लैपटॉप की अगर मैं मैन्युफैक्चर डेट की बात करूं तो अक्टूबर 2021 और जो बॉक्स पे एमआरपी दी हुई है वो है forty five thousand five hundred rupees। Video के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा ये कितने रुपये का आपको मिल जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी सी बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। बॉक्स कंटेंट की बात करूँ तो पावर कॉर्ड, 65 वोल्ट का एसी अडेप्टर और एक यूजर मैनुअल दी हुई है। ये है लैपटॉप का फर्स्ट लुक और इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात करूँ तो जेट ब्लैक कलर दिया हुआ है। बिल्ड क्वालिटी भी काफी औसम देखने को मिल रही है और सेंटर में ही आपको एचपी की ब्रांडिंग दी हुई है। साथ इस लैपटॉप का वेट भी करके देख लेते हैं तो 1.7 केजी का वेट दिया हुआ है। और इसी के साथ इस लैपटॉप के पोर्ट्स पे भी एक नजर डाल लेते हैं। लेफ्ट साइड पोर्ट्स की बात करूँ तो स्टार्टिंग में दिया हुआ है R J forty five port. वैसे अभी जो भी रिसेंटली में लैपटॉप आ रहे हैं उनमें R J forty five remove कर दिया है, लेकिन एक अच्छी बात लगी इसमें R J forty five port दिया हुआ है, H D M I port दिया हुआ है, one U S B three point two type C port दिया हुआ है, जिससे आप डाटा ट्रांसफर में और अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हो। एल ई डी इंडिकेटर्स दी हुई है और three point five M M audio jack दिया हुआ है। वहीं राइट साइड में स्टार्टिंग में दिया हुआ है charging port, two U S B three point two type A के पोर्ट दिए हुए हैं और S D card reader slot भी मिल जाता है। और लैपटॉप के बैक पैनल में आपको टू रबर ग्रिप्स दी हुई हैं जो आपके लैपटॉप में हल्का सा स्पेस बनाए रखती हैं। और यहाँ आपको काफ़ी सारा एयर वेंट दिया हुआ है और विंडोज़ का होलोग्राम दिया हुआ है। इसमें Windows 11 pre install life time के लिए आपको मिल जाती है। तो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से लैपटॉप का बूट सेटअप कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इस लैपटॉप का बूट सेटअप कर लिया है और बूट सेटअप में मेरे को 15 मिनट का टाइम ही लगा है और मैंने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट इस लैपटॉप में बनाया नहीं। और इसी के साथ इस लैपटॉप के कॉन्फ़िगरेशन की भी कर लेते हैं बात। सबसे पहले सीपीयू की बात करूँ तो Intel Core i three triple one five G four processor दिया हुआ है, क्लॉक स्पीड थ्री पॉइंट जीरो और इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी से फोर पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ तक यूज कर सकते हो। इसमें आपको दो कोर, चार थ्रेड और छः एम बी की कैश मेमोरी दी हुई है, तो काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर दिया हुआ है। नेक्स्ट बढ़ता हूँ इसमें मेमोरी की तरफ, तो यहाँ अपने को एट जी बी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम दी हुई है। और ये मैं क्या देख रहा हूँ, जब मैं एच पी की साइट पे मैंने विजिट किया तो वहाँ टू ट्रिपल सिक्स मेगाहर्ट्ज़ की रैम ही मेंशन कर रखी है।
तो आपके सामने स्क्रीन में दिख रही है थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की रैम दी हुई है और आप इसे एक्सटेंड कर पाओगे सिक्सटीन जी बी तक। नेक्स्ट बढ़ते हैं इसमें स्टोरेज ऑप्शंस की तरफ। तो यहाँ अपने को वन टी बी की एच डी दी हुई है डब्ल्यू डी कंपनी की और फिफ्टी फोर हंड्रेड आर पी एम पे वर्क करती है। साथ इस लैपटॉप में आपको एम डॉट टू स्लॉट दिया हुआ है, तो आप इसमें एस एस डी लगा के इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस को और इंक्रीज कर सकते हो। इस लैपटॉप में कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करूँ तो इसमें आपको लेटेस्ट वाईफाई सिक्स नहीं मिलता है, इसमें आपको फाइव ही दिया हुआ है और ब्लूटूथ फाइव वर्जन आपको इसमें मिलता है। तो नेट की स्पीड भी टेस्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे पास जो इंटरनेट का प्लान है वो सिक्सटी एम बी पी एस का है और डाउनलोड और अपलोड स्पीड स्क्रीन में आपको दिख रही है सिक्सटी टू एम बी पी एस। तो यहाँ तो मेरे को कहीं भी कोई फ़र्क देखने को नहीं मिल रहा है, इसमें वाईफाई फाइव ही दिया हुआ है। साथ इसमें आपको R G forty five port दिया हुआ है, तो आप लैन के थ्रू भी इंटरनेट अच्छे से एक्सेस कर पाओगे। और अभी मैंने जो आपको इंटरनेट की स्पीड टेस्ट कराई वो इसके वाईफाई से टेस्ट की और मैंने लैन केबल से भी स्पीड टेस्ट की है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मेरे को तो दोनों की स्पीड सिमिलर ही देखने को मिली और जो आपको नेट की स्पीड सिमिलर देखने को मिल रही है वो इसी वजह से मिल रही है क्योंकि वाईफाई राउटर मेरे पास में ही है और मोस्ट ऑफ द टाइम आपको लैन से बेटर स्पीड मिलेगी। इसी के साथ इसके जीपीयू की बात करूँ तो इसमें इंटेल यूएचडी ग्राफिक्स दिया हुआ है, फोर जी बी शेयर्ड मेमोरी के साथ आता है। तो मैं आज इस लैपटॉप में आपको गेमिंग के लिए प्रेफर नहीं करूँगा, आप नॉर्मल टास्क इसमें आप आसानी से कर पाओगे। वहीं इसके डिस्प्ले की बात करूँ तो इसमें 15.6 इंच की full H D S V anti glare coating के साथ डिस्प्ले दी हुई है, जिसकी ब्राइटनेस 250 निट्स है और कलर गेमट आपको 45% एन टी ए से मिलने वाला है। और वीडियो क्वालिटी आपके सामने आ रही है, वीडियो क्वालिटी मेरे को एवरेज ही देखने को मिल रही है। और इसी के साथ इसके थ्री साइड नैरो बेजल्स दिए हुए हैं, तो लुकिंग काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ आपको आगे की तरफ एचपी की ब्रांडिंग दी हुई है और यहाँ आपको आगे की तरफ फ्रंट फायर स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं। तो मैं आपको ऑडियो की क्वालिटी भी टेस्ट करा देता हूँ। तो अभी मैंने आपको ऑडियो की क्वालिटी टेस्ट कराई, ऑडियो की क्वालिटी मेरे को काफ़ी शानदार देखने को मिली। और इस लैपटॉप में जो कीबोर्ड दिया हुआ है full size jet black keyboard दिया हुआ है, साथ ही में आपको इसमें न्यूमेरिक कीपैड मिल जाती है, तो काफ़ी टेक्टाइल सा फील हो रहा है। मेरे को कीबोर्ड के अंदर फ्लेक्स ना के बराबर देखने को मिल रहा है और जो की ट्रेवलिंग का जो स्पेस है वो 1.5 पॉइंट फाइव एम एम दिया हुआ है। और ये आपको बता दूं बैकलिट कीबोर्ड आपको नहीं मिलेगा। साथ ही आपको व्हाट्सअप सपोर्ट मिल जाता है, तो जब भी आपके लैपटॉप में कोई भी इशू आए तो आप चैटिंग करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन करा सकते हो। इसी के साथ इसके ट्रैक पैड की बात करूँ तो एचपी का इमेज पैड दिया हुआ है जो मल्टी जेस्चर और प्रिसीजन टच को सपोर्ट करता है। और यहाँ आपको डेडिकेटेड बटन्स मिल जाते हैं लेफ्ट और राइट के लिए। साथ ही इस लैपटॉप में आपको Microsoft Office Home and Student 2019 life time के लिए मिल जाता है। और यहाँ आपको इंटेल Core i3 की ब्रांडिंग देखने को मिल रही है। और इसी के साथ इस लैपटॉप की एचडीडी के साथ परफॉर्मेंस भी टेस्ट करके देखते हैं एचडीडी के साथ ये लैपटॉप कैसी परफॉर्म करता है। वैसे मैं आपको बता दूं, जब मैंने लैपटॉप को स्टार्टिंग में ऑन किया था तो इतना लेग कर रहा था कि क्या बताऊं मैं आपको। जब भी आप लैपटॉप को परचेज करो तो आप उसको स्टार्टिंग में ही कंप्लीट अपडेट कर लेना और परफॉर्मेंस देखते हैं। वैसे मैंने इसमें टेप खोल रखे हैं कम से कम 10 और परफॉर्मेंस एचडीडी के साथ मेरे को एवरेज ही देखने को मिल रही है। और इस लैपटॉप की मैक्सिमम परफॉर्मेंस टेस्ट करने के लिए इसमें वीडियो रेंडरिंग भी करके देखते हैं। मैंने 2 मिनट्स की वीडियो फुटेज ऐड की है, तो देखते हैं रेंडरिंग में कितना टाइम लगता है।
तो फ्रेंड्स वीडियो रेंडरिंग कंप्लीट हो गई है और जो टाइम लगा है दो मिनट तीस सेकंड का टाइम लगा है। तो प्रोसेसर की परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है और अगर आप इसमें एसएसडी लगा लेते हो तो काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगी। साथ ही देखते हैं एचडीडी के साथ ये लैपटॉप बूट होने में कितना टाइम लेता है। तो पावर बटन को ऑन करने जा रहा हूँ, वन टू थ्री। तो फ्रेंड्स लैपटॉप बूट हो गया है और एचडीडी के साथ 50 सेकंड का टाइम लगा है, तो इतना सा टाइम तो लगेगा। तो इसी के साथ इस लैपटॉप की वेबकैम की क्वालिटी को टेस्ट करा देता हूँ। H P TruVision H D camera with integrated dual array microphone के साथ आते हैं। तो वेबकैम की क्वालिटी आपके सामने आ रही है, फोटो क्लिक करके देखता हूँ। तो वेबकैम की क्वालिटी मेरे को एवरेज ही देखने को मिल रही है और फोर्टी थाउजेंड के बजट में आप कोई सा भी लैपटॉप ले लो, ऐसी ही आपको क्वालिटी मिलेगी। तो फ्रेंड्स मैंने इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस टेस्ट की और Windows 11 प्री इंस्टॉल इसमें दी हुई है, तो इसकी परफॉर्मेंस मेरे को तो बहुत ही कम देखने को मिली है। और इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो एचपी की ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी लॉन्च हुआ है फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास। तो मैं कंपनी से यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ यार, फोर्टी थाउजेंड के बजट में कम से कम वन ट्वेंटी जीबी की N V M E S S D provide करवाओ, जो इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार देखने को मिले। तो फ्रेंड्स अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन अगर आप लेना चाहते हो तो आप इस लैपटॉप के लिए मत जाना, क्योंकि यार फोर्टी थ्री थाउजेंड के बजट में और भी अदर ब्रांड्स में आपको अच्छे मॉडल मिल जाएंगे। और इस लैपटॉप में जो मेरे को दूसरी कमी लगी यार, डिस्प्ले भी एस वी डिस्प्ले दी हुई है, तो यार ये भी एक मेरे को बहुत ज़्यादा बड़ा ड्रॉबैक देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स मैं तो आपको इस लैपटॉप के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में आपको Windows 11 के न्यू लैपटॉप के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.